हेलो, नमस्कार, welcome to Inculcate Learning. Last videos में हम वैदिक education, Buddhist education, Islamic education, इन सब के बारे में detail में पढ़ चुके हैं। इससे बिल्कुल लास्ट, रीसेंट लास्ट जो वीडियो है उसमें हम ब्रिटिश education के ओवरव्यू के बारे में भी पढ़ चुके हैं कि ब्रिटिश टाइम पे education जो है किस किस टाइप से आगे बढ़ी। तो आज हम बात करते हैं उसी में पहले पड़ाव की, यानी Mounstuart Elphinstone's Minute की। अब पॉइंट ये है कि Mounstuart Elphinstone थे कौन? तो 1819 में जो है Mountstuart Elphinstone lieutenant governor of Bombay बनाए गए थे। उसके बाद ये 1827 तक जो है गवर्नर रहे। 1807 के बाद जो है दो साल इन्होंने भारत घूमने में लगाए और उसके बाद जो है 1829 में ये वापस ब्रिटेन लौट गए। ठीक है, ये था Mounstuart Elphinstone के बारे में। elphinstone's Minute की जब हम बात करें तो ये 1823 की बात है। इसमें जो एल्फिंस्टन हैं उन्होंने हमेशा से ही जो नेटिव इंडियंस थे उनकी education पे फोकस किया था कि उनको education मिलनी चाहिए। तो present higher education system has its origin in it, ऐसा माना जाता है कि अभी जो Higher Education सिस्टम चल रहा है हमारा वो इन्हीं की देन है और ओरिजिन जो है वो 1823 में ही हुआ। ऑल्दो जब हम इंग्लिश की बात करते हैं तो हम मैकाले मिनट पे ज़्यादा फोकस करते हैं। उसके बाद है Mountstuart Elphinstone stressed upon the need for establishing schools for teaching English and European sciences. तो इसका ओवरऑल कंक्लूजन अगर हम एक लाइन में याद रखें तो Mounstuart Elphinstone ने बेसिकली उस टाइम पे नेटिव education को सपोर्ट किया था, या नेटिव education मतलब जो इंडियंस लोग यहाँ रहते थे, जो यहीं के थे, यानी हम लोग जो थे, उनकी education को जो है इन्होंने फोकस किया था, डेवलपमेंट की बात की थी। एक्चुअली इन्होंने उस टाइम बात की थी जब ब्रिटेन में जो है वो ओपिनियन ये था कि नेटिव education जो है वो नहीं होनी चाहिए, क्यों उस पर पैसा खर्च किया जाए। तो इन्होंने ये बोल सकते हैं हम, जैसे हम बोलते हैं ना कि फ्रेंड तो वही है जो मुसीबत में साथ आए, तो इन्होंने उस टाइम पे जो है नेटिव education की बात की जब सब लोग उस चीज़ के अगेंस्ट थे। इसीलिए जो है इनको founder of education, founder of system of state education in India बोलना काफ़ी हद तक फेयर होगा। ठीक है, उसके बाद जो है इन्होंने और भी बाकी काम किए थे, जिसमें एक मेन इंपॉर्टेंट था कि ब्रिटिश लोगों ने, जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने जो इनसे पहले गवर्नर वगैरह थे उन्होंने क्या किया था कि लैंड जो है वो सीज कर ली थी, लेकिन इन्होंने वो लैंड जो है वो वापस कर दी थी इंडियंस की। तो राजा ऑफ सतारा जो है वो इनसे काफ़ी हैप्पी थे। उसके बाद अगर हम बात करें तो 1934 में, यानी इनके चले जाने के बाद ब्रिटेन जब ये लौट गए थे उसके बाद जो है एल्फिंस्टन कॉलेज खुला बॉम्बे में, जो अभी तक है वहां पे।
बेसिकली ये कॉलेज बॉम्बे यूनिवर्सिटी या जो अब जो है मुंबई यूनिवर्सिटी है उससे भी पहले खुला था, यानी हम बोल सकते हैं कि जो बॉम्बे यूनिवर्सिटी है उसको उभरते हुए जो है एल्फिंस्टन कॉलेज ने देखा है। उसके बाद अगर हम बात करें तो एक इम्पॉर्टेंट बात ये है कि इन्होंने एक बुक लिखी है हिस्ट्री ऑफ इंडिया, जिसके दो वॉल्यूम्स हैं, और इसी बुक को लिखने के लिए हो सकता है ये यहाँ पे जो ये दो साल इन्होंने इंडिया का ट्रेवल किया उसके बाद जो है इनको दो बार ऑफर किया गया था कि ये गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बन सकते हैं, लेकिन इन्होंने वो चीज़ रिफ्यूज़ कर दी क्योंकि इन्हें अपनी जो ये बुक है हिस्ट्री ऑफ इंडिया इसको कंप्लीट करना था। तो ये थोड़ी सी छोटी मोटी स्टोरी है माउंटस्टोर्ट एल्फिंस्टन की, लेकिन हम इसको इग्नोर नहीं कर सकते क्योंकि यहीं से जो है हमारे Higher Education और नेटिव Education की जो है बातें शुरू हुई थी, क्योंकि 1813 के चार्टर एक्ट में ही तो स्टेट को रिस्पॉन्सिबिलिटी कंपेल की थी, मतलब उन्हें लेनी पड़ी थी जो आंदोलन हो रहे थे उनकी वजह से। तो वहाँ के बाद जो है 1823 में जब ये 1819 में जो है लेफ्टिनेंट गवर्नर बने थे बॉम्बे के, उसके बाद 1823 में elphinstone minute आया। एक एल्फिंस्टन कोड भी है जिसके लिए जो है ये काफ़ी फेमस रहे, तो एल्फिंस्टन कोड भी जो है इन्होंने ही दिया था। So this was all about Mountstuart Elphinstone's minute. हमें इतना ही पता होना चाहिए। ये कॉलेज जो है वो इम्पोर्टेंट है, इनकी बुक का नाम और इनका जो ओपिनियन था इंग्लिश Education और यूरोपियन साइंसेज को लेके, वो यहाँ से ओरिजिन हुआ था, ऐसा हम मान सकते हैं। So this was all about Mountstuart Elphinstone minute. अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Inculcate Learning को। Thank you so much for watching.